Hello dear students, welcome to faddu physics by VK. तो देखो बच्चों, आज की इस छोटी सी वीडियो में हम सीखने वाले हैं सोल्यूशन ऑफ ncert. आपका चैप्टर नंबर टू है। तो चैप्टर नंबर टू की एक्सरसाइज जो है उसका क्वेश्चन नंबर 2.12। तो बच्चों देखो इस सवाल में क्या पूछा है, a charge of 8 millicoulomb is located at origin, मतलब 8 मिली कूलम का एक चार्ज है जो ओरिजिन के ऊपर रखा हुआ है, ओरिजिन के ऊपर, ठीक है। Calculate the work done in taking a small charge of negative from one point P to Q V R, मतलब कि कोई पॉइंट P है कितना है जीरो जीरो थ्री सेंटीमीटर और दूसरे पॉइंट P से Q लेके जाना है, ठीक है। तो पॉइंट P से लेके जाना है बच्चों Q, ये अपना पॉइंट P और ये जो हमें लेके जाना है बीच Q, ठीक है, ये अपना है जीरो जीरो थ्री और बच्चों ये जो अपना है जीरो सिक्स नाइन सेंटीमीटर में दिया है। तो हमें कार्य गिनना है कि कोई भी ये जो चार्ज अपना है minus two, minus two into ten to the power minus nine coulomb, इस चार्ज को बच्चों हमें P point से Q point लेके जाना है, वी आर मतलब बी बीच में जो आर आना चाहिए, ठीक है। तो आपको वर्क डन गिनना है, ठीक है। तो इसके दो तरीके हैं वैसे। देखो बच्चों आप क्या करो, जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, जो प्रोड्यूस करी होगी इलेक्ट्रिक फील्ड इस एट मिली कूलम चार्ज ने, ठीक है ना, वो कैसी होती है, कंजर्वेटिव फील्ड है। तो आप P से Q लेके जाओ या फिर P से R और R से Q लेके जाओ, तो जो वर्क डन होगा बच्चों सेम होगा दोनों केस में। देखो ये थोड़ा सवाल जो थोड़ा कैलकुलेटिव सवाल है, तो इसकी कैलकुलेशन जो मैंने ऑलरेडी करके रखी हुई है यहाँ पे, आइए चलिए उसको समझ लेते हैं। देखो देखो बच्चों यहाँ पे जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है कि ये जो अपना Q charge जो है, जो एक ओरिजिन पे है जीरो जीरो, ठीक है, एट मिली कूलम चार्ज है, पॉइंट P से P से जो हमारा Q charge है small minus two into ten to the power जो भी है Q charge, ठीक है, उसको हम यहाँ से यहाँ लेके जाना है, ठीक है, P से Q लेके जाना है वैसा। तो देखो क्या प्रोसेस पूरा और कैसे इसको सॉल्व करना है। तो P से हमारे पास वैसे दो रास्ते, दो रास्ते जैसा मैंने आपको बताया कि P से R लेके जाना है, फिर R से Q लेके जाओ, रास्ता नंबर वन, और आप डायरेक्ट क्या करोगे, P से Q लेके जाओगे, ठीक है। तो देखो बच्चों जो हमें लेके जाना है, जो कार्य होता है बच्चों वर्क डन, और वर्क डन हमें पता है वर्क डन कितना होता है, वर्क डन होता है Q, W is equal to Q into delta V। बोलो यस और नो, क्या ये होता है? डेल्टा वी मतलब, डेल्टा वी मतलब V final minus V initial. तो अगर मान लो अगर आप P से Q, sorry P से R गए तो V R minus V P करोगे, वो आपका क्या होगा, डेल्टा वी, ठीक है। तो V सब जगह पे हमें क्या पता होना चाहिए, पोटेंशियल। तो किसकी वजह से पोटेंशियल, ये जो Q charge है ये यहाँ पे है ना, जो यहाँ पे Q charge है उसकी वजह से कितना पोटेंशियल है हर एक पॉइंट पे, वो हमें पता होना चाहिए। तो आइए चलिए हर एक पॉइंट पे इस Q charge को से कितना पोटेंशियल होता है वो देखो मैंने यहाँ पे निकाला हुआ है। तो R पे देखो, आर पे पोटेंशियल के क्यू, ये मिली कूलम में था तो उसको करा कूलम में, ठीक है। सारा जो डिस्टेंस है कैसे सेंटीमीटर में, उसको करा मीटर में। तो आर जो पॉइंट है बच्चों, आर जो पॉइंट यहाँ पे है ना, कितना है सिक्स नाइन, इसका आप लगाओगे पाइथागोरस, देखो मैं यहाँ लगा देता हूँ, तो इसका यहाँ पे आप लगाओगे पाइथागोरस, तो ये सिक्स का स्क्वायर होगा thirty six plus eighty one, तो ये आप करोगे तो आएगा टेन पॉइंट एट सेंटीमीटर। तो देखो बच्चों मैंने वो यहाँ पे डायरेक्ट लिख दिया है, ठीक है ना, देखो ये, ये रहा, ठीक है ना, ये करा हमने सेंटीमीटर में। के और एट को, के को रखते हैं एज इट इज सिंप्लीफिकेशन, ताकि जो कैलकुलेशन हमारी क्या हो ईजी हो, इसलिए के को हम एज इट इज रख देते हैं, है ना। तो देखते जाओ वन बाय वन कैसे क्या करा हुआ है मैंने। तो देखो यहाँ पे तो ये रहा, आर पे होगा इतना पोटेंशियल और क्यू पे होगा इतना और वी पे होगा, सॉरी पी पे होगा इतना। तो यहाँ पे हमने अब देखो जो रास्ता नंबर वन हमारा, जैसे मैंने आपको बताया कि रास्ता नंबर वन है, तो यहाँ पे देखो कैसे क्या करा हुआ है। तो देखो बच्चों ये कैसे करा हुआ है, तो ये जो है आप क्या पहला पी से आर लेके जाओ, तो मतलब क्या करोगे यहाँ पे वी पी मतलब आर माइनस पी करोगे पोटेंशियल, तो अब आर माइनस पी करोगे, आर माइनस पी, इसका जो है कैलकुलेशन ये आएगा, इतना कुछ आंसर आएगा zero point one nine six, है ना। फिर क्या करोगे आप, कहाँ से गए आर से क्यू गए ना, तो क्यू माइनस आर करोगे पोटेंशियल, क्यू माइनस आर, तो क्यू माइनस आर करोगे, सॉरी क्यू माइनस, ये क्यू माइनस आर करोगे बच्चों, तो ये आपका आएगा zero point one two six. सबका आप करोगे सिंप्लीफिकेशन तो ये आएगा minus zero point zero seven, तो zero point zero seven Q K, ये आपका क्या होगा वर्क किया गया कार्य, जो क्यू चार्ज को पी से आप कहाँ लेके जाओगे, पी से आप लेके जाओगे क्यू तक, बीच में आना चाहिए आर। अब दूसरा रास्ता मैंने आपको बताया कि डायरेक्ट क्या करोगे, पी से आप क्यू लेके जाओगे डायरेक्ट, तो वही आपने दूसरा करा, देखो यहाँ पर, तो Q into delta V P Q, तो क्यू माइनस क्या करोगे, पी करोगे, क्यू माइनस पी करोगे बच्चों, तो ये आएगा zero point zero seven Q into K. तो यहाँ पे जो है बच्चों आपके ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। तो मतलब यहाँ से हमने क्या सीखा बच्चों, जो आंसर हमने सीखा समझा वो हमारा क्या है सब सही। देखो ये आंसर और ये आंसर क्या है सेम है, बोला आया समझ में, ठीक है। तो यहाँ से हमने क्या सीखा कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड हमारी वो कैसी है, कंजर्वेटिव फील्ड है। तो कंजर्वेटिव फील्ड में हमेशा कार्य जो है बच्चों पाथ के ऊपर डिपेंड नहीं करता, ये प्रूफ आपके सामने है, ठीक है। आपके सामने दो रास्ते थे, यहाँ से, यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ, दोनों ही रास्तों में क्या है वर्क डन जो है कैसा है सेम है, ठीक है। तो आइए चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करना और चैनल को करना है subscribe. Thank you, thank you very much.